हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो डॉल्फिन एपलाइंस चैनल आप सभी का स्वागत है डॉल्फिन एपलाइंस चैनल में हम आज आपके लिए लेके आए बेश्ट बिजनेस शुगर फ्लश मसीन जो बहुती बढ़िया बिजनेस है कोई भी छोटी सी जगा से आप जगा पर इसको प्रोड़क भी आ करते हैं जिन्होंने हमारी चैनल को सब्सक्राइब किया है और उनके लिए और दूसरे नए सब्सक्राइबर के लिए भी हम रोज नहीं नहीं वीडियो आपडेट निया बिजनेस निया लाँचिंग नियू प्रोफिटेबल बिजनेस रोज निया निया एंदर तो हम आज आपको यह मशीन भारने में पुरी जहन करी देंगे पूरी डिटेल्स देंगी और इसको लिए फसoba मिलती रहेंगी अचिन में अब आपको भी छोड़ेंगे सबसे पहले मिशीन फोल्डिंग है यहां से पूरा इसका अगर damage आपको बोल निकालना है तो यहां पे lock दिया गिया है पूरा बावल निकल जाएंगा इसका आप इसको कोई भी portable जगा है जैसे साधी यह फंसन है कोई बड़ा मेला है कोई बड़ा store है कोई भी location पे इसको रख सकते हो और आज की तारीक में ए चीज हरेग लोगों के लिए एकदम परफेक्ट है, हरेग लोग पसंद करते है चीज को एचीज आप कोई भी जगा पे लगाए उसको और ये बिजनेस चलने वाला है, बारा मीने चलने वाला है दो सब्सक्राइब ढोनों है चना करतें डोनों में सुर्ण परा हुआ है आप देख सकते हो पुरा एक ग्रीन कलर एक रेड कलर का सूगर है आप देख सकते हो इसमें आप इसमें नॉर्मल अपना सूगर आते हो भी लगा सकते हो गर इसका आपको फलस केंडी फलस है जो अलग-अलग color में चीए तो इस सब का color वाला भी बना सकते हो इसमें ठीकें इसमें green color और रेड color का है हम आपको इसमें बना के दिखाएंगे कैसे इसको operate करना है सबसे पिले इस जो sugar बनाया है हमने इसके अंदर लगा देना है वैसे तो नॉर्मली machine के साथ में इसका spoon भी आता है आप देख सकते हो इस spoon साथ में आता है लेकिन हम आपको बावल के सबसे इसमें भी लगा देना है आप देख सकते हो यहाँ पर लगा देना है यह पूरा हमने लगा दिया इसके अंदर यह पूरा खाली हो चुका है देखिए आप अब पूरा लगा सकते हो इसमें ठीक है अभी इसके अंदर लग गया भी इसका machine का on switch करेंगे जिससे यह पूरा घुमेंगा motor start हो जाएगा इसका यह देखिए पूरा start हो चुका है घुमने के लिए अभी हम इसमें heater इसका चालू कर देंगे जो गरम होता है heating होता है उसका heater यह start हो जाएगा heater यह wooden stick यह wooden stick को हम भी लगाएंगे इसके अंदर ठीक है अभी थोड़ा heating हो जाएंगे बाद में हम इसको refill करना start कर देंगे थोड़ा heat हो रहा है इसका heater start है इसलिए heating हो गया इसलिए हम इसको start करेंगे लेने के लिए यहाँ पर इसका voltage भी दिखा रहा है उपर से अपने कितना voltage कमा रहा है जादा रहा है इसलिए voltage के अंदर दिखा रहा है आप देख सकते हो अभी दिरे दिरे जैसे heating होगा वह बाराना start हो जाएगा चलू हो जाएगा बाराना जब तक वो सुगर रहेगा तब तक वो आएगा उसका फीन जैसे सुगर खतम हो जाएगा आनाबंद हो जाएगा उसमें से जितना आपने सुगर लाला अपने हिसाब से उतने मट्रियल उसके अंदर से निकलेगा जैसे आप उसको पर कप पर क्यूब पर इसका जो नॉर्मल इसका टी स्पून रहता है इस स्पून है यह एक बार में एक फिल्विक इसको आप कर सकते हो वन टैम फिल कर सकते हो इसमे आप देखिए आप देख सकते हो पुरा अब देखिए पुरा कैसे निकल रहा हम उसको फिल कर रहे इसको अब देख सकते हो पुरा यह देखिए अब यह खत्म हो चुका है इसमें इसमें इसको बन कर देंगे यह खतम हो चुका है अब देख सकते हो पुरा अब हम इसमें दूसरा कलर का बना के बद दिखाएंगे आपको दूसरा एक कलर बनाएंगे इसमें ठीक है यह जो रेड कलर का है रेड कलर का बनाएंगे इसके अंदर सबसे पहले जैसे आपको बताये तब इसमें सुगर फील्ट कर देंगे यसके एक ओर श्टिक ले लेंगे बनाने के लिए इसका जो मोटर देंगे इसलिए राउट उनों डूना स्टार्ट हो जाएगा यहां से आपको दीख राओ देखिए अब आड़ एकस प्योब बुरा यह पूरा हो चुका है यह देखिए आप जैसा भी आपको सेप का निकलना है इसके अंदर जो भी सेप में बनाना है आप अपने हिसाब सेप बना सकते हो जैसे पूरा जैसे कि यहाँ तक आपको फिल करना है तो इसे आप भर सकते हो जैसे आप कोई भी हैंट से यूज़ करना है इलग इलग तरीके से आप कर सकते हो इसको यह एक क्यूब को बनाने का खरचा आपको 1.60 पेसे क में गिरेगा आप इसको कम से कम 10 रुपे में बेज सकते है 10 में नहीं तो 8 रुपे में 7 रुपे में कम से कम 5 में तो CELL करी सकते है 5 में भी CELL करेगे 1 पे 3 रुपी 3 रुपी और 40 पैसे का Naked Profit मिलेगा इसके अनदर आपको ठीके, और ये एक रुपे सांट पेसे में बनाने का खर्चा आपको totally include है इसके अंदर इसके अंदर sugar आ गिया color हा गिया इसका electricity आ गिया stick आ गिया wooden stick हरेक चीज़ इसके अंदर आ गिया कर सकते हैं हमारी कंपनी का नंबर है 75 75 05 0675 दूसरा नंबर है 960129 8282 नंबर पर आप मंदे से लेके सेटेड़े तक सुबह 10 बचे सामको 6 बचे तक कोई भी टाइम पर कोल करके हरेक जानकारी डिटेल ले सकते हैं और दोस्तों गर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसक अब दूसरी वीडियो नेक्स्ट वीडियो यह भी हमारी नई प्रोड़क्त है फ्रेश ओरेंज जूसर मशीन है आप देख सकते हो इसकी भी नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे वह भी आपके सामने से सब्मिट करेंगे रखेंगे एक मसीन में और इंज रखा है दूसरी में पूरी मशीन आपके सामने यह देख सकते हैं पूरा देखिए दाणम की यह यहाँ पे ओरेंज मूसम भी लगा सकते हैं इसके अंदर आप और पूरी मशीन ऑटमेटिक है इसको क्रशिंग पूरी मशीन में ना तो आपको छिलना पड़ता है ना ही काटना पड़ता है ना ही चालना पढ़ता है नहीं उसको क्लीन करना पढ़ता है पूरा फ्रेश ग्लास कस्टमर के सामने सर कर सकते तो दोस्तों थेंक्यू पर वाच्चिंग और वीडियो